Hello friends, welcome on my YouTube channel rg tech. आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ vernier caliper का leastcount क्या होता है और कैसे निकालते हैं। तो अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। leastcount निकालने का हमारे पास दो फार्मूला है, minimum division on main scale divide by total numbers on vernier scale. इस फॉर्मूले से हम vernier caliper का leastcount निकालेंगे। तो ये हमारा 150 एम एम का मैनुअल vernier caliper है। ये 150 एम एम का मैनुअल vernier caliper है। ये हमारा मेन स्केल होता है। ये इस पे जीरो से लेके 150 में रीडिंग दी हुई है। इसमें छोटे छोटे 150 डिवीज़न होते हैं। इसका एक डिवीज़न एक एम एम का होता है और ये हमारा होता है vernier caliper. ये मेन स्केल है, ये वर्नियर स्केल है। तो मिनिमम डिवीज़न और मेन स्केल है एक एम एम है। मिनिमम डिवीज़न एक एम एम का होता है और total numbers on vernier scale, vernier scale पर टोटल नंबर जो होते हैं ज़ीरो से लेके दस के बीच में ये पचास डिवीज़न होते हैं। तो वन डिवाइड बाई फिफ्टी हो जाएगा और एक को, एक को आप डिवाइड करेंगे पचास से तो ये आ जाएगा zero point zero two M M least count. Least count होता है vernier caliper मिनिमम जो डायमेंशन है वो zero point zero two M M measure कर सकती है। तो अब हम लोग सीखेंगे दूसरे फॉर्मूले से vernier caliper का leastcount निकालना। दूसरा फार्मूला हमारा ये है, one main scale reading minus one vernier scale reading. तो मेन स्केल मेन स्केल की एक रीडिंग जो है एक एम एम होती है, वो मैं लिख लेता हूँ एक एम एम। और वन वर्नियर स्केल रीडिंग कितनी होती है, वर्नियर स्केल पे ये फिफ्टी डिवीज़न होते हैं ज़ीरो से लेकर पचास एम एम तक, और वर्नियर स्केल का पचास डिवीज़न मेन स्केल के फोर्टी नाइन डिवीज़न के इक्वल होता है। ये आप लोगों को दिखा रहा हूँ मैं। ये जो वर्नियर स्केल का पचासवां डिवीज़न है ये मेन स्केल के फोर्टी नाइन डिवीज़न के इक्वल है। अब पचासवां डिवीज़न है मेन स्केल का, इससे एक डिवीज़न पीछे है ये, तो इसका एक डिवीज़न हो जाएगा फोर्टी नाइन डिवाइड बाई फिफ्टी। तो इसे हम एक लिख लेते हैं। इसको अगर हम फोर्टी नाइन को फिफ्टी से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन एट। और वन में से अगर हम वन में से अगर पॉइंट नाइन एट को घटाते हैं तो ये आ जाएगा zero point zero two M M least count. तो ऐसे बहुत ही सिंपल तरीके से हम मैनुअल vernier caliper का leastcount निकाल सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।